तो दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे company health insurance versus one to one health insurance direct from companies. तो इसके बारे में हम discuss करेंगे। तो बेसिकली मतलब क्या है कि जब आप कोई कंपनी ज्वाइन करते हो तो उस कंपनी से आपको लगभग 90-95% कंपनीज में है कि आपको उस कंपनी से एक health insurance मिलेगा। ओके, दूसरे केस में क्या होता है कि आप अपना एक प्राइवेट health insurance लेते हो किसी कंपनी से, आईसीआई हो गया या मैक्स लाइफ हो गया या टाटा हो गया, किसी भी कंपनी से अगर आप health insurance लेते हो तो उन दोनों में difference होता क्या है, बेटर कौन सा होता है। तो पहले मैं बात कर लेता हूँ आपके कंपनी इंश्योरेंस के बारे में। तो देखो दोस्तों, होता क्या है कि जब कंपनी का health insurance आपको मिलता है तो वो आपको लेस कॉस्ट में मिलता है। फॉर एग्जांपल 10 लाख का अगर आप पैकेज ले रहे हो और यहाँ पे आपको बीस हज़ार रुपये ईयरली पे करना पड़ रहा है, तो बीस हज़ार में आपको 10 लाख का इंश्योरेंस मिल जाएगा। एंड वहीं अगर आप दूसरी जगह जाते हो अदर वेंडर से, जो मैंने कंपनीज बताई आपको, मैक्स वगैरह या आईसीआई वगैरह, तो इसमें होता क्या है कि आपको थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है। हो सकता है आपको तीस हज़ार रुपये देने पड़े उस, उस दस लाख के इंश्योरेंस के लिए। मैं फॉर एग्जांपल लेके एक बात यहाँ पे बता रहा हूँ, ये मत समझ लेना कि तीस हज़ार में किसी को चालीस लाख का मिल गया, तो मैं एक एग्जांपल के तरीके यहाँ पे बता रहा हूँ। एंड इसमें एक सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट होता है कंपनी के इंश्योरेंस में, उसमें आपके पेरेंट्स भी कवर होते हैं, यानी कि मम्मी पापा भी कवर होते हैं, आपके भाई बहन भी कवर होते हैं उसमें। तो मतलब जो दस लाख का इंश्योरेंस है तो उसमें आपके फैमिली मेम्बर्स कवर होते हैं, जहाँ पे I think up to seven members होते हैं कि सात लोगों को आप ऐड कर सकते हो, इंक्लूडिंग your wife and अगर आपके बच्चे हैं तो आप उनको भी, और आपके पेरेंट्स और भाई अगर बिलो ट्वेंटी वन एज से होते हैं तो, तो आप भाई बहन को भी उसमें कवर कर सकते हो। दूसरे एंड पे बात करूं जो प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं अदर वेंडर्स, तो उनमें क्या difference है बेसिकली कि जब आप उनका इंश्योरेंस लेते हो तो आपको अपना इंश्योरेंस तो सस्ता पड़ता है, जैसे आपका हो गया, आपकी फैमिली का हो गया, आपकी जो इंडिविजुअल फैमिली होगी, आपकी वाइफ या आपके बच्चे, तो वो इंश्योरेंस तो आपको लेस कॉस्ट में पड़ जाएगा, हो सकता है कॉर्पोरेट से भी लेस कॉस्ट में पड़ जाए। बट जैसे ही आप अपने पेरेंट्स को उसमें ऐड ऑन करोगे, दो लोगों को और दिखाओगे, उनकी एज डालोगे, नॉर्मली फोर्टी या फिफ्टी के आसपास या फिफ्टी फाइव जो भी एज होगी वो आप वहाँ पे डालोगे तो क्या होगा कि वो जो प्रीमियम होगा वो ठीक डबल हो जाएगा आपका। तो जो आपको कंपनी में बीस हज़ार में दस लाख का इंश्योरेंस मिल रहा था, वही आपको चालीस हज़ार या पचास हज़ार में दस लाख का इंश्योरेंस मिलने वाला है। तो ये एक मेन difference इसमें होता है। एंड दोस्तों जो एक और इसमें difference होता है कि कई बार आपके जो क्लेम होते हैं, जो हॉस्पिटलाइज क्लेम होते हैं, वो प्रोसेस नहीं हो रहे होते हैं, कंपनी की कोई रीजन देख के रिजेक्ट कर रही होती है। बहुत सारे ऐसे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन करते हैं, वो प्राइवेट कंपनीज आपकी क्लेम रिजेक्ट कर देती हैं, फिर आप वहाँ पे कुछ नहीं कर सकते सिवाय कंज्यूमर फोरम के। एंड वहीं पे कंपनी एंड पे क्या होता है कि अगर वो कंपनी आपका इंश्योरेंस रिजेक्ट कर रही है तो आप उस कंपनी में जाके वहाँ पे आप एचआर टीम से बात कर सकते हो, एचआर हेड से बात कर सकते हो कि मेरा क्लेम पेंडिंग है, फालतू में रिजेक्ट कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपको बैक एंड सपोर्ट भी एचआर का मिल जाता है, एचआर टीम का। या कंपनी में हो सकता है आपकी कंपनी में कोई और हो जो इंश्योरेंस का देखती हो, तो आपको वहाँ से हेल्प मिल जाती है और फिर आपका जो क्लेम रिम्बर्समेंट है वो ईजिली वहाँ पे हो जाता है। तो बेसिकली ये कुछ डिफरेंस है। अगर आप ये सोच रहे हो कि नहीं वहाँ पे सिर्फ 10 लाख का मिलता है या 5 लाख का मिलता है, ऐसा वहाँ पे नहीं होता है। आप चाहो तो आप चाहो तो टॉपअप भी ले सकते हो। आप दस हज़ार रुपये या पंद्रह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देखिए, आप चाहो तो 10 लाख का जो इंश्योरेंस था जो आपकी कंपनी ने दिया है वो वहाँ पे आप टॉपअप ले सकते हो, 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख का, जितने अमाउंट का आपको टॉपअप लेना है तो वो वहाँ पे आप इजीली ले सकते हो। तो ये बेसिकली कुछ डिफरेंस है, होपफुली आप समझ गए होंगे। तो बस आज की video में इतना। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like and subscribe. Thank you so much for coming here.